Hello guys, मैं लीनू और आप लोग को स्वागत है आप लोग का यूट्यूब चैनल Linu Health में। तो फ्रेंड्स, आज बात करेंगे अगर आपका miscarriage हो रहा है तो miscarriage के कितने दिन बाद आप फिर pregnancy के लिए प्लान कर सकते हैं। अगर आप ये चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। देखिए, अगर आपका miscarriage हो रहा है then आपको एटलीस्ट जो गैप है दो से लेके तीन महीना तक देना चाहिए। ऐसा नहीं कि अगर किसी का इमीडिएटली कंसीव हो जाता है तो उसको miscarriage फिर से कर दे। अगर किसी का ये महीना मान लीजिए आपका miscarriage हुआ है, नेक्स्ट महीना बाय मिस्टेक कंसीव हो गया है, तो इसका मतलब नहीं कि उसको मेडिसिन लेके फिर अबॉर्ट कर दीजिए, ऐसा नहीं है। अगर आपका बाय मिस्टेक कंसीव हो रहा है then आप डॉक्टर से जाके बात कीजिए, हो सकता है कुछ मेडिसिन दे के वो जो pregnancy को है डॉक्टर ने रख लें, तो ये आपका ऊपर डिपेंड करता है। अगर अगर आपको जनरली miscarriage होता है तो डॉक्टर भी आपको सलाह देते हैं एटलीस्ट आपका बॉडी को रिकवर करने के लिए। अगर आपको ईयरली miscarriage हो होता है, एक दिन दो दिन डिले हुआ था पीरियड्स, miscarriage हो गया, then कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप नेक्स्ट प्लान कर सकते हैं। अगर आपका तीन महीना चार महीना पाँच महीना हो गया है then miscarriage हो रहा है तो एटलीस्ट आपको उस हिसाब से गैप रखना चाहिए। दो तीन महीना चार महीना हुआ है then आप तीन महीना चार महीना के बाद pregnancy प्लान कर सकते हैं। अगर आपका आठ दिन दस दिन हुआ है then आप एक महीना छोड़ के कर सकते हैं। अगर आपका एक दो दिन पीरियड्स डिले हुआ था, टेस्ट किए थे, पॉजिटिव आया था, फिर आपका पीरियड्स आ गया, तो ये भी miscarriage में काउंट होगा। बट ये नहीं कि उसके लिए आपको तीन महीना या छः महीना का गैप देना चाहिए। उसके लिए आप एटलीस्ट वही महीना फिर आप ट्राई कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको बेसिकली जो है गैप दिया जाता है इसलिए कि आपका बॉडी जो है थोड़ा रिकवर हो पाए नेक्स्ट pregnancy के लिए, नेक्स्ट pregnancy के लिए आपका बॉडी जो है फुली प्रिपेयर हो जाए, फिर से जैसे एक बेबी को वो कंसीव कर पाए, एक हेल्दी बेबी को वो जन्म दे पाए। इसलिए थोड़ा सा बॉडी को भी टाइम लगता है रिकवर होने के लिए। इस बेसिस में आपको डॉक्टर ने बोलते हैं आपका आप पहला वाला miscarriage का रिकॉर्ड देख के कितने दिन बाद miscarriage हुआ है, कैसा miscarriage हुआ है। तो अगर आपका जैसे missed abortion होता है, missed miscarriage होता है, ऐसा कुछ केसेस है, then आपको हो सकता है कुछ कुछ टेस्ट के लिए बोला जाए, जैसे कैरियोटाइप टेस्ट होता है, एप्ला टेस्ट होता है। miscarriage होने का बाद बहुत सारा टेस्ट भी किया जाता है ये फाइंड आउट करने के लिए आपका पहला वाला miscarriage जो है किस कारण से हुआ है, दोबारा वो miscarriage ना हो उसके लिए टेस्ट किया जाता है। अगर कुछ प्रॉब्लम निकलता है उसके लिए फर्स्ट मेडिसिन दिया जाता है, उससे ठीक करने का बाद ही आपको नेक्स्ट pregnancy प्लान के लिए बोला जाता है। तो आपको ध्यान में हमेशा ये रहना चाहिए आपका किस टाइप का miscarriage हो रहा है, कितना दिन का बाद miscarriage हो रहा है, और आपका मेडिकल हिस्ट्री क्या है। मतलब अगर आ, आप इनफर्टिलिटी फेस कर रहे हैं, पाँच साल छः साल से कंसीव नहीं हो रहा है, ये या फिर आपका शादी का एक महीना दो महीना बाद ही कंसीव हो गया था, तो ये सब भी डिपेंड करता है आपका फर्स्ट miscarriage के बाद आप सेकंड pregnancy प्लान करने का मतलब कितना दिन गैप देना चाहिए। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप डॉक्टर से जाके ज़रूर कंसल्ट कीजिए, उनके सलाह के हिसाब से ही आप अपना जो है नेक्स्ट pregnancy प्लान कीजिए, ये आपके लिए बहुत बेहतर होगा। अगर आप ये चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you for watching Linu Health. Thank you.